Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम class 6 के इंग्लिश के lesson 11 को पढ़ेंगे, then इसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो इस लेसन का जो नेम है वो है AKBAR AND BIRBAL। तो इस स्टोरी को पढ़ने से पहले हम इस स्टोरी में कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग दिए गए हैं जिनको पहले हम देख लेते हैं ताकि आपको ये स्टोरी समझने में आसानी हो। तो अगर आप लोग इस वर्ड मीनिंग को याद कर लीजिएगा तो आप लोगों को जो है इस स्टोरी को समझने में और भी ज़्यादा आसानी होगा। सम कुछ, फेमस मीन्स क्या होता है, विख्यात या फिर प्रसिद्ध, कैरेक्टर्स पात्र, फोक टेल लोक कथा, एम्परर सम्राट या फिर बादशाह, ग्रेट महान, इलिटरेट अनपढ़, बट लेकिन, इनवाइटेड आमंत्रित किया, सेवरल अनेक कई, अनेक या फिर कई, लर्न विद्वान, सीखा या फिर सीखा, दोनों में से आप एक बोल सकते हैं। पीपुल लोग, एमोंग के बीच, ज्वेल्स रतन गहने, मोस्ट अधिकांश, पॉपुलर लोकप्रिय, फिगर्स आंकड़ों, हिस्ट्री इतिहास, चिल्ड्रेन बच्चे, एडल्ट्स वयस्क, मिनिस्टर मंत्री, विजडम बुद्धिमान, विट बुद्धि, ह्यूमर भाव या फिर हास्य, पोएट कवि, ऑथर लेखक, स्टोरीज कहानियां, रिकॉर्डेड दर्ज या फिर संग्रह किया गया, मैनी अनेक, इंडियन ट्रेडिशन यानी कि भारतीय परंपरा, इंटरेस्टिंग दिलचस्प, विजिटेड यात्रा किया, कोर्ट राज्यसभा या फिर अदालत, वंस एक बार, लैंग्वेजेस भाषाएं, चैलेंज्ड चुनौती, एवरीबडी प्रत्येक व्यक्ति, सेइंग कह रहा या फिर कहते हुए, डिफरेंट अलग या फिर भिन्न, रिप्लाइड उत्तर दिया, एक्सपर्ट विशेषज्ञ, गेस अनुमान, मदर टंग मातृभाषा, एबल योग्य, टुमारो आने वाला कल, एक्सेप्ट स्वीकार करना, वाइज बुद्धिमान, फेल विफल, सुपीरियर बेहतर या फिर उच्च, एग्रीड सहमत, जज न्यायाधीश, चैलेंज चुनौती, बेडरूम शयन कक्ष, अस्लीप सो गया, टिकल्ड गुदगुदी, ड्राई ग्रास सूखी घास, डिस्टर्ब्ड अशांत, टर्न्ड उलट गया, स्लेप्ट सो गए, अगेन दोबारा, नाउ अब, वोक अप जाग उठा, लाउडली जोर से, हिमसेल्फ वह स्वयं, सॉ देखा, केम बैक वापस आया, नेक्स्ट मॉर्निंग अगली सुबह, असेंबल्ड इकट्ठा, रिपीटेड दोहराना, फाइनली आखिरकार, सरप्राइज्ड हैरान, करेक्ट सही, डिफीट हराना या फिर हार, हाउ कैसे, डिस्ट्रेस तनाव या फिर संकट, ऑलवेज हमेशा, then तब, नरेटेड बयान करना या फिर सुनना, होल स्टोरी पूरी कहानी, प्रीवियस नाइट पिछली रात, प्रेज्ड प्रशंसा की, टाइमली समय पर। तो ये वर्ड मीनिंग जो है आप लोगों को याद कर लेना है, इसे अपने कॉपी में नोट करके इसे याद कर लेना है। तो चलिए अब हम ये स्टोरी को पढ़ते हैं।
तो देखिए सबसे पहले हम वार्मर को पढ़ते हैं। Tenali Raman, Mulla Nasruddin, Gonu Jha and Birbal are some famous characters from the folk tales of India. इसमें आपको कह रहा है कि तेनाली राम, मुल्ला नसरुद्दीन, गोनू झा और बीरबल भारत की लोक कथाओं के कुछ प्रसिद्ध पात्र है। तो फोक टेल मीन्स क्या होता है? लोक कथा, जो कि आप लोग वर्ड मीनिंग में पढ़ चुके हैं। कैरेक्टर मीन्स पात्र, फेमस मीन्स प्रसिद्ध, सम मीन्स कुछ। तो ये सब मैं आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, do you know any folk tale. इसमें आपको कह रहा है क्या आप कोई लोक कथा जानते हैं, आपसे पूछ रहा है। Tell it to your class, तो उसको अपने कक्षा को बताएं, मतलब आपको कक्षा में इसे क्या करना है, कहना है। Here you will enjoy Birbal's wisdom, यहाँ आप बीरबल की बुद्धिमत्ता का आनंद लेंगे। There was a Mughal emperor in India named Akbar the Great. Akbar महान नामक भारत में एक मुगल सम्राट थे। His full name was Jalaluddin Muhammad Akbar. उसका पूरा नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर था। He himself was illiterate but he invited several learned people to his court. वह खुद अनपढ़ था, मतलब अकबर जो था वो पढ़ा लिखा नहीं था, खुद क्या था, अनपढ़ था, लेकिन उसने कई विद्वानों को अपने दरबार में आमंत्रित किया। Among these people 9 were very famous. इन लोगों में से 9 बहुत प्रसिद्ध थे। मतलब ये सब जो पीपुल थे, लोग थे, इनमें से 9 क्या थे, बहुत प्रसिद्ध थे। They were called Navratna और 9 ज्वेल्स ऑफ his court. उन्हें नवरत्न या उसके दरबार के नवरत्न कहा जाता था। Birbal was one of them. Birbal उनमें से एक था। Birbal is one of the most popular figures in the Indian history among children as well as adults. Birbal भारतीय इतिहास में बच्चों साथ ही साथ युवाओं के बीच में सबसे प्रसिद्ध पात्रों में से एक है। He was Akbar's minister and Akbar loved him for his wisdom, wit and humour. वह अकबर के मंत्री थे और अकबर उनको उनकी बुद्धिमत्ता, प्यार, मतलब कि उनकी क्या, उनकी बुद्धिमत्ता, समझ और हास्य के कारण उसको पसंद क्या करते थे, मतलब कि उसको प्यार क्या करते थे, पसंद क्या करते थे। He was a poet and author too. वह एक कवि और लेखक भी थे। The stories of Akbar and Birbal have been recorded in many books. Akbar और बीरबल की कहानियां कई किताबों में दर्ज है। Many of these stories have become folk stories in the Indian tradition. इनमें से कई कहानियां भारतीय परंपरा में लोक कथाएं बन चुकी है।
Here is an interesting story of Akbar and Birbal. यहाँ पर अकबर और बीरबल की एक दिलचस्प कहानी है। Once a pandit visited Akbar's court. एक बार एक पंडित अकबर के दरबार में आया। He was very learned and could speak many languages. वह बहुत विद्वान थे और कई भाषाएं बोल सकते थे। He challenged everybody in the court saying that he could answer any question in any language. उन्होंने कोर्ट में सभी को चुनौती देते हुए कहा कि वे किसी भी भाषा में कोई भी सवाल का जवाब दे सकते हैं। मतलब पंडित ने सारे दरबारियों सबको कहा कि वो किसी भी भाषा में किसी भी सवाल का क्या कर सकते हैं, जवाब दे सकते हैं। The courtiers asked him questions in different languages and he replied all of them in the very language. दरबारियों ने उनसे विभिन्न भाषाओं में प्रश्न पूछे और वह बिल्कुल उसी भाषा में उन सभी का जवाब दे दिए। He was so expert in all these languages that no one was able to guess his mother tongue. वह इन सभी भाषाओं में इतने निपुण थे कि कोई भी उसकी मातृभाषा का अनुमान लगाने में समर्थ नहीं था। मतलब कोई भी उनकी भाषा का अनुमान नहीं लगा सकता था कि पंडित का जो है मातृभाषा क्या है, उसका मदर टंग क्या है। Then he said to the king, if your courtiers find out my mother tongue by tomorrow, I will accept them wise. तब देखिए इसमें क्या कहा रहा है। तब वह राजा से कहा, यदि आपके दरबारी कल तक मेरी मातृभाषा का पता लगा ले तो मैं उन सभी को विद्वान स्वीकार करूंगा। But if they fail to do so you should accept me superior to all of them. लेकिन अगर वे ऐसा करने में विफल रहते हैं तो आप मुझे उन सभी से श्रेष्ठ स्वीकार कर लेंगे। पंडित ने किस राजा से ये सब कहा? तो देखिए आगे क्या होता है। एम्परर अकबर एग्रीड, बादशाह अकबर सहमत हो गए। He asked all the courtiers to जज the pandit's mother tongue. उन्होंने सभी दरबारियों से पंडित की मातृभाषा पता लगाने के लिए बोले। All of them failed. वे सभी असफल रहे, मतलब कि सब फेल हो गए पंडित की मातृभाषा का पता लगाने में। कोई भी पंडित की मातृभाषा का पता नहीं लगा सका। Now Akbar turned to Birbal and asked him to solve this problem. अब अकबर बीरबल की ओर मुड़े और उनसे इस समस्या का समाधान मतलब हल करने के लिए बोले। Birbal accepted the challenge. Birbal ने Birbal ने जो है चुनौती स्वीकार कर ली। That night Birbal went to the Pandit's bedroom when he was fast asleep. उस रात बीरबल पंडित के शयन कक्ष में गए जब वह गहरी नींद में सो रहा था। Birbal tickled his ear with a dry grass. Birbal ने सूखी घास से उसके कान में गुदगुदी की। किसके कान में? पंडित के कान में गुदगुदी की, जब पंडित क्या कर रहा था, सो रहा था तब। The Pandit's sleep was disturbed. पंडित की नींद भंग हो गई, मतलब उसकी नींद जो थी वो डिस्टर्ब हो गई। He turned to other side and slept. वह दूसरी तरफ करवट लेकर सो गया। Birbal tickled his ear again. Birbal फिर से उसके कान में गुदगुदी की, मतलब बीरबल जो है दोबारा उस पंडित के कान में क्या की, गुदगुदी की। Now the pandit sleep was disturbed. अब पंडित की नींद टूट गई। He woke up and said loudly. वह जाग गया और जोर से बोला, ये वो रोड़ा आदि, मतलब कि who is it. वो क्या बोला, वो बोला ये वो रोड़ा आदि, इसका मतलब हुआ यह कौन है। तो यह जो है ये क्या है, ये एक भाषा है, यानी कि ये वो रोड़ा आदि को एक यह कौन है, मतलब कि कौन है, उसको एक भाषा में ये वो रोड़ा आदि बोला जाता है। तो बीरबल को पता चल गया कि पंडित की जो है वो मदर टंग क्या है। तो चलिए आगे देखते हैं। Birbal hid himself. Birbal खुद को छिपा लिया। When the Pandit saw there was no one, he slept again. जब पंडित ने देखा कि कोई नहीं है तो वह दोबारा सो गया। Birbal came back. Birbal वापस आ गया, मतलब बीरबल लौट गया पंडित के बेडरूम से। The next morning, अगली सुबह, the court assembled, अदालत इकट्ठी हुई। The Pandit repeated his question what his mother tongue was. मतलब कि पंडित ने अपने सवाल को दोहराया कि उसकी मातृभाषा क्या है। अगली सुबह Birbal finally replied, Telugu is the pandit's mother tongue. तो बीरबल जो है वह अंततः उत्तर दिया, तेलुगु पंडित की मातृभाषा है, मतलब कि ये वो रूड़ा आदि कौन है, तो इसको आप लोग मतलब तेलुगु में बोला जाता है, कौन है को तेलुगु में ये रूड़ा आदि बोला जाता है। तो पता चल गया किसको, बीरबल को पता चल गया कि पंडित का मातृभाषा जो है यही है। देखिए आगे देखते हैं। The pandit was very much surprised at Birbal's correct answer and accepted his defeat. Pandit Birbal के सही उत्तर पर बहुत ही आश्चर्यचकित हुआ और अपनी हार स्वीकार कर ली। देखिए मतलब कि पंडित क्या हुआ, हार मान गया, क्योंकि पंडित जो क्या वो सबसे ज्यादा खुद को श्रेष्ठ समझता था, मतलब कि बीरबल से, मतलब कि वो समझता था कि मेरी मातृभाषा कोई नहीं बता सकता। तो पंडित समझ गया कि बीरबल जो है उससे भी ज्यादा श्रेष्ठ है।
क्योंकि देखिए पंडित जो है वो क्या है, पंडित चुनौती दिया था राजा को कि क्या बोला था राजा से, क्या कहा था कि मतलब कि आपके दरबारी गण जो है वो मेरी मातृभाषा का पता अगर नहीं लगा पाएंगे तो आप मुझको उन सबसे श्रेष्ठ समझिएगा। तो पंडित राजा से कहा था तो कोई भी उसके मातृभाषा का पता नहीं लगा सका। तो लास्ट में क्या हुआ, बीरबल मतलब कि पंडित के मातृभाषा का पता लगाया। तो चलिए आगे देखते हैं। AKBAR asked BIRBAL how he found out the answer. तो अकबर ने बीरबल से पूछा कि उसे उत्तर कैसे पता चला। BIRBAL said that a man in distress always talks in his mother tongue in sleep. तो बीरबल जवाब दे रहा है, बीरबल ने कहा कष्ट में एक व्यक्ति नींद में, अगर कोई इंसान नींद में रहे तो कष्ट में एक व्यक्ति नींद में हमेशा अपनी मातृभाषा में बोलता है। अगर कोई इंसान सोया रहे बहुत गहरी नींद में तो उसको अगर कोई कुछ जाके करेगा तो वो हमेशा अपना मदर टंग में ही बोलता है। तो इससे पता चल गया बीरबल को कि पंडित का जो मातृभाषा है वो क्या है, तेलुगु है। Then he narrated the whole story of the previous night. तब उसने पिछली रात की सारी कहानी बयां कर दी, मतलब राजा को सारी कहानी बता दिया कि हम कैसे पंडित के मातृभाषा का पता लगाए। AKBAR praised him for his timely wisdom. AKBAR ने उसकी समय पर बुद्धिमत्ता के लिए उनकी प्रशंसा की। टाइमली विजडम मीन्स क्या होता है, समय पर बुद्धिमत्ता। मतलब बीरबल जो है वो अपने समय पर बुद्धिमत्ता दिखाया तो राजा ने उसकी प्रशंसा की। तो चलिए अब हम इसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए B.1.1 में क्वेश्चन है आंसर the following, मतलब नीचे दिए गए का उत्तर दें। क्वेश्चन नंबर 1 है who was AKBAR, AKBAR कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा AKBAR was a Mughal emperor in India. AKBAR Bharat का एक मुगल सम्राट था, मतलब भारत में एक मुगल सम्राट था जिसका नाम क्या था, अकबर था। क्वेश्चन नंबर 2 है who were Navratnas, Navratna कौन थे? इसका आंसर हो जाएगा 9 famous learned courtiers of Akbar's court were Navratnas. AKBAR के 9 प्रसिद्ध विद्वान दरबारी नवरत्न थे। यहाँ पे नवरत्न लिखा गया, यहाँ पे ये जो ये काटा हुआ है RATANAS, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है why did AKBAR love BIRBAL, AKBAR BIRBAL से प्रेम क्यों करते थे? मतलब अकबर जो है बीरबल से प्रेम क्यों करते थे, किस कारण करते थे? इसका आंसर हो जाएगा AKBAR loved BIRBAL for his wisdom, wit and humour. AKBAR BIRBAL को उनकी बुद्धिमत्ता, समझ और हास्य के लिए प्रेम करते थे या फिर पसंद करते थे। क्वेश्चन नंबर 4 है What was the pandit's challenge? पंडित की चुनौती क्या थी? इसका आंसर हो जाएगा the pandit's challenge was to find out his mother tongue by tomorrow. पंडित की चुनौती कल तक उसकी मातृभाषा का पता लगाने की थी। यही क्या था, यही पंडित जो है वो चुनौती दिया था कि कल तक इसकी मातृभाषा का पता लग जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 5 है, why was the pandit surprised at Birbal's answers? Pandit Birbal के उत्तरों से आश्चर्यचकित क्यों था? इसका आंसर हो जाएगा Pandit was surprised at Birbal's answer because he had not said anyone about his mother tongue. Then how did Birbal knew it? तो देखिए बीरबल के जवाब से पंडित हैरान रह गया। क्यों हैरान रह गया था? क्योंकि उन्होंने अपनी मातृभाषा के बारे में किसी से कुछ नहीं कहा था, तब बीरबल को यह बात कैसे पता चला? मतलब कि पंडित जो है वो किसी को भी नहीं बताया था कि उसकी मातृभाषा क्या है, तो पंडित को कैसे पता चल गया? इसीलिए जो है पंडित बीरबल के उत्तर को सुनकर हैरान रह गया, आश्चर्यचकित रह गया। देखिए नेक्स्ट है यहाँ पे थिंक एंड राइट, मतलब कि सोचो और लिखो। B.2.1 में answer each of the following in words और सेंटेंस, मतलब कि निम्नलिखित में से प्रत्येक का उत्तर शब्द या वाक्य में दे। आपको शब्द में देना है या फिर वाक्य में देना। क्वेश्चन नंबर 1 है what was Akbar's full name? Akbar का पूरा नाम क्या था? इसका आंसर हो जाएगा Akbar's full name was Jalaluddin Mohammad Akbar. Akbar का पूरा नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर था। Who was Birbal? Birbal कौन थे? Birbal was a minister in Akbar's court. Birbal Akbar के दरबार में मंत्री थे। 3 नंबर में where did Birbal go at night? Birbal रात में कहाँ गया? मतलब रात में जो है बीरबल कहाँ गया था? तो ये आप अगर स्टोरी को पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि वो पंडित के शयन कक्ष में रात में गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा Birbal went to the pandit's bedroom at night. तो रात को बीरबल पंडित के शयन कक्ष में गए थे। 4 नंबर में है who answer the pandit's question? पंडित के प्रश्न का उत्तर किसने दिया? मतलब पंडित जो क्वेश्चन किया था उसके क्वेश्चन का आंसर किसने दिया था? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा Birbal answer the pandit's question, मतलब बीरबल ने पंडित के प्रश्न का उत्तर दिया। क्वेश्चन नंबर 5 है why did Akbar praise Birbal? मतलब कि अकबर ने बीरबल की प्रशंसा क्यों की? इसका आंसर हो जाएगा Akbar praised Birbal for his timely wisdom. Akbar ने बीरबल की समय पर बुद्धिमत्ता के लिए उसकी प्रशंसा की। मतलब कि बीरबल ने समय पर अपनी चालाकी दिखाई और पंडित को उसके सवाल का जवाब दिया, तो इससे जो है राजा जो है वो बीरबल की प्रशंसा की।
देखिए नेक्स्ट है B.2.2 में answer each of the following in not more than 50 words. निम्नलिखित में से प्रत्येक का उत्तर 50 शब्दों से अधिक में ना दें, मतलब आपको 50 शब्दों से अधिक में इसका आंसर नहीं देना है। क्वेश्चन नंबर 1 है, how can you say that Akbar was a patron of learned people. मतलब आप कैसे कह सकते हैं कि अकबर विद्वान लोगों का संरक्षक था। इसका आंसर हो जाएगा Akbar himself was illiterate but he invited several learned people to his court. Akbar स्वयं अनपढ़ था लेकिन उसने कई विद्वान लोगों को अपने दरबार में आमंत्रित किया। Among these people 9 were very famous. इनमें से 9 लोग बहुत प्रसिद्ध थे। They were called Navratna. उन्हें नवरत्न कहा जाता था। This shows that Akbar was a patron of learned people. इससे पता चलता है कि अकबर विद्वान लोगों का संरक्षक था। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, how did Birbal find out the pandit's mother tongue. मतलब बीरबल को पंडित की मातृभाषा का पता कैसे चला, तो ये आपको बताना है कि कैसे चला है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा, at night Birbal went to the pandit's bedroom when he was fast asleep. मतलब रात के समय बीरबल पंडित के शयन कक्ष में गए जब वह गहरी नींद में सो रहे थे। Birbal tickled his ear with a dry grass. Birbal ने सूखी घास से उसके कान में गुदगुदी की। The pandit sleep was disturbed. पंडित की नींद क्या हो गई? पंडित की नींद मतलब कि भंग हो गई, नींद टूट गई। Birbal tickled his ear again. Birbal ने दोबारा उसके कान में गुदगुदी की। Now the pandit sleep was disturbed. अब पंडित की नींद टूट गई। He woke up and said loudly. वह उठा और जोर से बोला, ये वो रूड़ा आदि, मतलब who is it. ये वो रूड़ा आदि, हु मतलब कि who is it मतलब कौन है, कौन है को एक लैंग्वेज है उसमें बोला था ये वो रूड़ा आदि। Thus Birbal found out the pandit's mother tongue. इस प्रकार जो है बीरबल पंडित के मातृभाषा का पता लगाया। मतलब ये वो रूड़ा आदि जो है ना कौन है, तो उसको तेलुगु में ये वो रूड़ा आदि बोला जाता है। इससे पता चल गया बीरबल को कि पंडित का जो मातृभाषा है वो क्या है, वो तेलुगु है। देखिए क्वेश्चन नंबर 3 है, wisdom is applying one's mind to the problem and finding out solution, how does it apply to Birbal. मतलब किसी समस्या पर अपना दिमाग लगाना और हल ढूंढना, यही बुद्धिमत्ता है। यह बीरबल पर कैसे लागू होता है, तो ये आप लोगों को बताना है।
तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा Birbal applied his mind to the problem of finding out the mother tongue of the Pandit. Birbal ने पंडित की मातृभाषा का पता लगाने की समस्या पर अपना दिमाग लगाया, मतलब अपने दिमाग माइंड लगा के ही ना वो पंडित के मातृभाषा का पता लगाया था। Birbal applied his wisdom and he went to the Pandit's bedroom when he was asleep. Birbal ने अपनी बुद्धि का प्रयोग किया और वह पंडित के शयन कक्ष में गया, मतलब बेडरूम में गया जब वह सो रहा था। He tickled the ears of the Pandit. उसने पंडित के कानों में गुदगुदी की। When the sleep of Pandit was disturbed, जब पंडित की नींद टूट गई। He shouted loudly in his mother tongue Telugu. जब पंडित की नींद टूटी तो वह अपनी मातृभाषा तेलुगु में जोर जोर से चिल्लाने लगा। मतलब तेलुगु भाषा में क्या जोर जोर से क्या चिल्लाने लगा था, ये वो रूड़ा आदि चिल्लाने लगा था, मतलब कौन है। तो इससे पंडित को, बीरबल को पता चल गया कि पंडित की मातृभाषा क्या है, वो तेलुगु है। तो देखिए Birbal found out the Pandit's mother tongue at last. तो आखिरकार बीरबल को पंडित की मातृभाषा का पता चल गया। तो इस प्रकार जो है बीरबल पंडित के मातृभाषा का पता लगा लिया। देखिए नेक्स्ट आपको दिया गया वर्ड पावर, शब्द शक्ति। C.1 में है go through the text again and again, guess the meaning of the following words. मतलब कह रहा है पाठ को बार बार पढ़े और निम्नलिखित शब्दों का अर्थ अनुमान लगाए। देखिए ये जो आपको दिया गया ना, ये रिक्की टिक्की टवी चैप्टर में से आपको दे दिया गया, इसमें मिस्टेक हो गया है। अगर आप रिक्की टिक्की टवी चैप्टर इससे आगे आप उसको पढ़िएगा तो ये वाला क्वेश्चन जो उसमें भी दिया गया, तो जब इसमें दिया गया तो मैं इसे भी सॉल्व करके आप लोगों को बता देती हूँ। देखिए इसको मतलब कि इसका क्या मीनिंग लिखना है, आप इसको सिनोनिम भी कह सकते हैं, मतलब पेल, पेल को और हम क्या कह सकते हैं उस टाइप से। पेल है स्टील, ब्यूरी, फैंटली, रैप, स्नीट। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए पेल, पेल मीन्स होता है फीका, तो इसका हम लिखे हैं डिम, इसका मतलब कि डिम होगा और लाइट टोन्ड होगा। तो लाइट टोन्ड मीन्स क्या होता है, हल्के रंग का, डिम, डिम मतलब धुंधला होता है और पेल मतलब भी क्या होता है, फीका। तो मिलता जुलता हो गया ये वाला। देखिए दूसरा क्या है, स्टील। स्टील मतलब क्या होता है, शांत होता है। इसका होगा क्वाइट, क्वाइट मीन्स भी क्या होता है, शांत होता है, मोशनलेस मतलब कि स्थिर। देखिए 3 नंबर में है ब्यूरी, तो ब्यूरी मतलब आपको क्या हो जाएगा, ब्यूरी मतलब हो जाता है आपको दफनाना। तो इसको आपको क्या करना, उसी से मिलता जुलता आपको यहाँ पे लिखना है।
तो देखिए इसमें हम लिखे हैं पुट आउट ऑफ साइट, मतलब नज़रों से ओझल कर देना। तो अगर कोई चीज़ छिपा देंगे तो वो नज़रों से ओझल हो जाएगा। तो ये एक लिखे हम हाइड, हाइड मीन्स भी क्या होता है, छिपाना होता है। 4 नंबर में है फेंटली। तो देखिए फेंटली मतलब होता है थोड़े बल से या फिर हल्का, थोड़े बल से या फिर हल्का। तो इसका हम लिखे हैं स्लाइटली, मतलब स्लाइटली मीन्स भी क्या होता है, थोड़ा होता है। और लिखे हैं एक वीकली, मतलब वीकली मतलब हो जाएगा आपको दुर्बलता से, मतलब कमजोरी, दुर्बलता से। नेक्स्ट है आपका रैप्ड। रैप्ड मतलब क्या होता है, रैप्ड मतलब आपको हो जाएगा लपेटा हुआ। तो इसका हम लिखे हैं रैप्ड। तो रैप्ड देखिए टू पुट पेपर और क्लॉथ अराउंड समथिंग, मतलब किसी चीज के चारों ओर कागज या कपड़ा को लपेट देना, मतलब कागज या कपड़ा को लगा देना। तो रैप्ड मीन्स भी क्या होता है, लपेटा हुआ होता है। नेक्स्ट स्नीज्ड मतलब क्या होता है, स्नीज्ड मतलब छींकना होता है। इसका हम लिखे to make explosive sound while emitting air suddenly from the nose, मतलब कि नाक से अचानक हवा छोड़ते समय विस्फोटक ध्वनि उत्पन्न करना, तो इसका ये हो जाएगा। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। देखिए C.2 में दिया गया है find out the words that are opposite in meaning, मतलब उन शब्दों को ढूंढिए जिनका अर्थ विपरीत है, मतलब ऑपोजिट आपको लिखना है। जैसे फ्रेंड मीन्स दोस्त होता है, उसका उल्टा दुश्मन हो जाएगा तो मैं यहाँ पे लिख दूँ एनिमी मतलब दुश्मन। डेथ मतलब मौत होता है तो उसका उल्टा लाइफ हो जाएगा, लाइफ मीन्स क्या होता है, जिंदगी। वेट मीन्स क्या होता है, गीला, उसका उल्टा हो जाएगा सूखा, तो ड्राई मीन्स सूखा होता है। अवेक मतलब जागना, उसका उल्टा क्या होता है, सोना, स्लीप, तो मैं यहाँ पे स्लीप लिख दी हूँ मतलब नींद। अनहैप्पी मतलब अप्रसन्न, उसका उल्टा हो जाएगा हैप्पी मतलब खुश। देखिए अब हम डी पॉइंट में देखते हैं वर्ड स्ट्रेस, शब्द तनाव। तो पहले इसे हम पढ़ लेते हैं। In English if a word has more than one syllable, one of the syllable is pronounced more strongly than others। मतलब कि अंग्रेजी में यदि किसी शब्द में एक से अधिक शब्दांश है तो उनमें से एक अक्षरों का उच्चारण दूसरे की तुलना में अधिक दृढ़ता से किया जाता है। जैसे कि आपको नीचे समझ में आएगा, ये बस समझने के लिए आप लोगों को दिया गया है। इन the following words, मतलब नीचे दिए गए शब्दों में, नीचे जो आपको देख सकते हैं यहाँ पे शब्द आपको दिया गया है नीचे, the stress is shown by a vertical stroke before the stressed syllable. तो जो स्ट्रोक ये सब जो है ना, इसको हम क्या बोलेंगे, स्ट्रोक बोलेंगे। मतलब कि नीचे दिए गए शब्दों में शब्दों पर जो दबाव दिया जाता है उसको इस चिन्ह द्वारा दर्शाया जाता है। मतलब शब्दों पर स्ट्रेस मतलब कि दबाव दिया जाता है तो इसको हम इस चिन्ह के द्वारा क्या करते हैं, दर्शाते हैं। देखिए यहाँ stress on the first syllable, पहले शब्दांश पर दबाव यहाँ पे दिया जा रहा है। Stress on the second syllable, और यहाँ पर दूसरे शब्दांश पे दबाव दिया जा रहा है।
देखिए आर्मी, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो ए, यहाँ पे ए पे क्या स्ट्रेस पड़ रहा है, मतलब ए से पहले आपको स्ट्रोक लगा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ए से पहले स्ट्रोक लगा हुआ है। यहाँ बेबी, तो बी पे स्ट्रोक लगा हुआ है, यानी बी पे स्ट्रेस पड़ रहा है। टीचर, तो यहाँ पे क्या है, मतलब टी पे जो है वो क्या है, स्ट्रोक लगा, टी से पहले ये क्या है, स्ट्रोक ये लगा हुआ है। ये बस आपको समझने के लिए दिया गया है। जैसे यहाँ देखिए अबाउट, तो यहाँ पे स्ट्रेस का, यहाँ पे जो है आपको स्ट्रोक जो है वो बी से पहले लगा हुआ है ना, जैसे कि बी जो है आप अबाउट, तो बी से पहले क्या स्ट्रोक लगा हुआ है, बी कॉज, तो ये बी जो है ये क्या हमारा फर्स्ट सिलेबल है और कॉज जो है वो सेकंड सिलेबल है। तो यहाँ पे सी से पहले स्ट्रोक है, तो मतलब सी पे क्या पड़ रहा है, स्ट्रेस पड़ रहा है यहाँ पे। यहाँ देखिए यहाँ डे से पहले स्ट्रोक, मतलब डे पे, जैसे टू डे, तो डे पे आपको स्ट्रेस पड़ रहा है। यहाँ पे जॉय, इन जॉय, तो यहाँ पे जॉय पे स्ट्रेस पड़ रहा है, स्ट्रोक जे से पहले लगा हुआ है ना। और नंबर, तो यहाँ पे बर पे क्या है, स्ट्रोक लगा हुआ है, यानी बर पे ज्यादा स्ट्रेस पड़ रहा है। देखिए ई पॉइंट में है let's talk and right, आइए बात करें और लिखें। ए में है discuss in your group what you will do if you were a king, मतलब कह रहा है कि अपने समूह में चर्चा करें कि यदि आप राजा होते तो आप क्या करते, आपको समूह में चर्चा करने के लिए कह रहा है। दूसरा है write a short essay on if I were a king, मतलब इसमें आपको कह रहा है कि अगर मैं राजा होता पर एक संक्षिप्त निबंध लिखे। आपको एक संक्षिप्त ऐसे मतलब शॉर्ट ऐसे लिखना है कि आप राजा होते तो आप क्या क्या करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं शॉर्ट ऐसे ही लिखी हूँ। If I were king I would do lot of works, यदि मैं राजा होता तो बहुत सारे काम करता। I would work for my subject very hard, मैं अपने विषय के लिए खूब मेहनत करूंगा, मतलब खूब मेहनत करता। I will spend most of the money to build roads, bridge, school and university, मैं अधिकांश धन रोड, पुल, स्कूल और विश्वविद्यालय बनाने में खर्च करता, मतलब वो सब चीज़ पे जो है कि मैं ज़्यादा धन, ज़्यादा पैसा खर्च करता। I would pay attention to health, education and employment, मैं स्वास्थ्य, शिक्षा और रोजगार पर ध्यान दूंगा, मतलब ये सब पे भी ध्यान देता। I would make the country a secular nation, मैं देश को एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बनाऊंगा। I will, ये जो है विल लिखा हुआ, ओके, यहाँ पे छूट गया था तो यहाँ पे छोटा सा मैं लिख दी हूँ। I will give justice to all, मैं सभी को न्याय दूंगा। As a king I will try to maintain good relations with my neighbouring countries, मतलब एक राजा के रूप में मैं अपने पड़ोसी देशों के साथ अच्छे संबंध बनाए रखने की कोशिश भी करूंगा, मतलब कि ये सब भी करूंगा। देखिए अब आपको यहाँ पे ट्रांसलेट दिया गया, मतलब ट्रांसलेशन दिया गया बनाने के लिए। देखिए ई पॉइंट F.1 में आपको दिया गया है translate the following into English, मतलब निम्नलिखित का अंग्रेजी में अनुवाद करें। आपको अंग्रेजी में इसका अनुवाद करना है। तो देखिए एक गांव था, तो यहाँ पे हम लिखे there was a village, मतलब एक गांव था। तो देखिए यहाँ पे हम देयर क्यों लगाए हैं, देयर मतलब कि यहाँ पे जो है ना ऑब्जेक्ट नहीं है, अगर ऑब्जेक्ट नहीं रहता है तो उसके बदला हम देयर लगाते हैं। जैसे यहाँ देखिए गाँव क्या है, ये सब्जेक्ट है, और था, था क्या है, वर्ब है, तो ऑब्जेक्ट तो नहीं है, अगर ऑब्जेक्ट नहीं रहता तो हम वहाँ पे देयर, तो इसीलिए हम क्या किए यहाँ पे there use किए हैं। गांव के पास एक नदी थी, there was a river near the village. देखिए थी का वॉज लिखे हैं यहाँ पे गांव के पास, तो नियर the village, और नदी का क्या हो जाएगा रिवर, एक नदी मतलब अ रिवर, नदी में पानी था तो there was water in the river, तो था का वाज है, नदी में पानी, तो वाटर इन the river हो जाएगा इसका। नदी में एक नाव भी था, there was also a boat in the river. तो देखिए था का वाज है और भी का अल्सो होता है, नदी में एक नाव, तो a boat in the river, नाव में कोई नहीं था, there was none in the boat, था का वाज और कोई नहीं का नन, और नाव में तो इन the boat. देखिए अब यहाँ पे हम देखते हैं F.2 में है translate the following into your mother tongue. इसमें आपको कह रहा है निम्नलिखित का अपनी मातृभाषा में अनुवाद करें, मतलब आपको हिंदी में इसका करना है, इंग्लिश का दिया हुआ है। There was a town, एक शहर था, तो वाज का था लिख दिए अ टाउन एक शहर, और देयर तो मैं आपको बता चुकी हूँ जिसमें ऑब्जेक्ट नहीं रहता है उसमें हम there use करते हैं, क्योंकि देखिए शहर जो है टाउन वो क्या है सब्जेक्ट है, और वाज जो है वो वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब है। तो आप जब ग्रामर पढ़िएगा ना तो आपको ये ज़्यादा और अच्छे से समझ में आएगा। देखिए there were many mohallas at the town, तो शहर में कई मोहल्ले थे, तो वेयर का थे हो जाएगा, और मैनी मोहल्लास मतलब कई मोहल्ले, बहुत सारे मोहल्ले, एट the town मतलब कि शहर में। देखिए नेक्स्ट है there were many houses in the mohallas, मोहल्ला में कई घर थे, तो वेयर का थे हो जाएगा मैनी हाउसेज मतलब कि कई घर, इन the मोहल्लास मतलब कि मोहल्ला में। There were many rooms in the houses, घरों में कई कमरे थे, मैनी रूम मतलब कई कमरे, इन the houses मतलब कि क्या हो घरों में मतलब घर के अंदर, वेयर मीन्स थे। There were many doors and windows in the rooms, कमरों में कई दरवाजे और खिड़कियां थी। वेयर का क्या लिखे हम यहाँ पे थी लिखे हैं मैनी डोर्स मतलब कई दरवाजे, एंड का और यहाँ पे और लिख दिया विंडोज मतलब और, विंडोज मीन्स क्या होता है खिड़कियां, इन the rooms मतलब कमरों में। तो I hope कि आपको इस चैप्टर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया होगा। वीडियो देखने के लिए thank you so much.